दोस्तों, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नोवेल कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। यह दिशा निर्देश सभी मंत्रालयों, विभागों, भारत सरकार, राज्य केंद्र शासित प्रदेश सरकारों के लिए जारी हुए हैं। गृह मंत्रालय ने 20 अप्रैल के बाद जिन इंडस्ट्री को काम करने की अनुमति दी है, उनमें कहा है कि आप अपने यहाँ काम करने वाले कर्मचारियों के लिए शारीरिक दूरी के नियमों का पालन करते हुए कार्यालय के भीतर या फिर करीब ही किसी बिल्डिंग में उनके रहने व खाने का उचित इंतजाम भी कराएं। इस घातक संक्रमण के प्रबंधन के लिए जारी निर्देश के अनुसार सभी सार्वजनिक स्थानों, कार्यस्थलों पर फेस कवर पहनना अनिवार्य है। इसके तहत 20 अप्रैल के बाद बैंक की शाखाएं, एटीएम, बैंकों के लिए काम करने वाले आईटी वेंडर को अनुमति दी गई है। एटीएम ऑपरेशन और कैश मैनेजमेंट एजेंसियों को काम करने की इजाज़त दे दी गई है। देश में लॉकडाउन बढ़ाने के लिए आज पूरी गाइडलाइन के मुताबिक 3 मई तक swimming pool, theatre, bar, gym, shopping mall, cinema hall आदि बंद रहेंगे। सभी शैक्षणिक व प्रशिक्षण संस्थान भी 3 मई तक बंद रहेंगे। इसके अलावा टैक्सी सेवाएं व बैंक सेवाओं को भी 3 मई तक इजाज़त नहीं दी गई है। बैंक, बीमा कंपनियों के साथ साथ spare parts, motor mechanic, carpenter, plumber, IT repair, electrician को भी काम करने की अनुमति दी गई है। गृह मंत्रालय के द्वारा जारी निर्देशों के तहत डीएम की अनुमति से सामाजिक, राजनैतिक व धार्मिक आयोजनों को भी अनुमति प्रदान की गई है। इसके अलावा मनरेगा के तहत तमाम एहतियातों व नियमों के पालन के साथ काम करने की अनुमति दी गई है। मंत्रालय ने मछली पालन से जुड़ी गतिविधियों व एपीएमसी से संचालित मंडियों को खोलने की अनुमति दी है। इसके अलावा आवश्यक सेवाओं के लिए यात्रा करने की अनुमति भी दी गई है। पहले से जो पेट्रोल पंप खुले हैं वो आगे भी ऑपरेशनल रहेंगे। वहीं print, electronic media, D to H व केबल सेवा भी जारी रहेगी। कुछ शर्तों के साथ ट्रकों को आवागमन करने की अनुमति प्रदान की गई है। कृषि संबंधित सभी कार्यों को शुरू करने की अनुमति मिल गई है। 20 अप्रैल के बाद जिन्हें काम करने की छूट दी जाएगी उन्हें पूरा एहतियात बरतना होगा और नियमों के पालन करने के साथ ही काम करने की अनुमति दी गई है। सार्वजनिक जगहों पर थूकने पर जुर्माना लगेगा। घरेलू व अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के साथ सभी तरह के परिवहन भी 3 मई तक जो रोक है वो जारी रहेगी। वहीं हॉट स्पॉट इलाकों में किसी भी तरह की छूट नहीं दी जाएगी। आशा करता हूँ सरकार के द्वारा ये जो गाइडलाइंस जारी करी गई है आप सभी उनका पालन करेंगे और घर पर रहकर स्वस्थ रहेंगे। धन्यवाद।